दोस्तों आज किस वीडियो हम बताएंगे कि किस तरीके से सेटिंग से अप हाइड का ओप्सन ढूंड सकते हो अगर आपके फोन में सेटिंग में अप हाइड का ओप्सन नहीं मिल रहा है तो उसको आप कैसे ला सकते हो बहुत सारे लोग मुझे कॉमेंट कर रहे थे कि भाई म एना टायम को वेस्ट किये वीडियो को सुरू कर लेते हैं दोखो यार सबसे पहले अपने फोन का सेटिंग आपन कर लिजिए मैं सेटिंग से यह सब कर के बताऊंगा तो चलिए सेटिंग आपने कर लिया हूं सेटिंग में आपको यहां पर क्या करना होगा ध्यान से यहां पर उसके आपको यहां पर लॉक प्रेल करना पर्षार्ट नहीं तो नहीं मिल रहा है तो घबरानी की कोई बात नहीं आप क्या कर सकते हैं कि उपर में सर्च कर सकते हैं एप हाइड ठीक है एप हाइड सर्च कर सकते हैं दोस्तों सेटिंग में ही आपको सर्च एकन मिलेगा उपर में ठीक है आप इसली एप हाइड सर्च कर सकते हैं आपको एप हैड मिल जाएगा तो ठीक है अगर आपको नहीं मि में भी आपको app hide का option मिल सकता है guys तो आप easily app lock पे click कर लीजिए और यहाँ पे आप एक पर pattern दे लेना जो भी आपका pattern है वो आप यहाँ पे देखे आप वो आपस यहाँ पे आ जाना तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे आओगे उसके बाद आपके phone में जो भी उसके just सामने hide for home screen यह option आ जाता है इसी को hide आप बोलते हैं दोस्तों और यहाँ से इसको आप मैं on करूँगा तो यह डायलर में hide हो जाएगा दोस्तों अगर आपको यह option यहाँ पे मिल जाता है तो ठीक है अगर आपको यहाँ पे भी नहीं मिलता है जैसे कि मेरे में मिला तो आपको क्या करना होगा यहाँ पे मैं आपको लास्ट तरीका बताता हूँ देखो गयज आपको यहाँ पे उपर में सेटिंग का ओप्शन दिखता है सेटिंग पे किलिक किजिए और यहाँ पर भी देख सकते हैं कोई hide for home screen का ओप्शन तो नहीं है न यहाँ पर देख लेना अगर आपको hide for home screen का ओप्शन मिल जाता है तो ठीक है यहाँ पर सेटिंग आज यहाँ पर कहाँ बता है यहाँ पर सेटिंग इस पर किलिक किजिए गा अगर आपको फिर भी नहीं मिलता है तो अगर आपको नहीं मिलता है तो फिर भी हो हमें कॉमें बताइए मैं आपके लिए एक और वीडियो लाओंगा पार्ट टू लाओंगा जिसमें आपको डिटेल में आप हाइड का ओप्शन लाने के लिए बतलाओंगा